Hello everyone कैसे आप सब आज हम बात करेंगे मणिपूरी डान्स की तो हम बात कर रहे हैं इंडियन क्लासिकल डान्स की जिसमें यह सिक्ष्ट डैन्स की बात कर रहे हैं So let's start तो जो मणिपूरी डान्स है मणिपूरी स्टेट में किया जाता है तो वहाँ पर जो गंधर थे उनके साथ सीव और पारवती जी का ये डांस होता था लेकिन जब वैशनवबाद का उत्थान हुआ तो ये डांस और ज्यादा फेमस हो गया तो जो रविन्ना टैगोर जी है उन्होंने इस डांस को फेमस कराने में अपना महत्तोपूर योगदान दिया है क्योंकि जो उन्होंने सांतिनी केतन की स्थापना की थी वैस्ट बैंगॉल में तो वहाँ पर जब एंट्री हुई इस डांस की तो ये और ज्यादा फेमस हो गया तो जो ये मनी पूरी डांस है इस पर जो सब्जेक्टिव से ज्यादा भक्ती पर बल दिया जाता है यहां पर भगवान जी की पूझा अराधना पर जादा फोकस किया जाता है जो यह डांस है इसमें लश्य और तंडव दोनों हैं बट जो लश्य पक्ष्य उसमें जो जो मणी पूरी डांस है उसमें जो मुद्राए हैं जैसे आपने देखा होगा इससे पहले की वीडियो में, जो सदर इंडिया के डांस थे, उनमें काफी हाथ की मुद्राएं, पैर की मुद्राएं थी, लेकिन जो ये डांस है, इसमें लिमिटेड मात्रम है, इसमें जो हाथ है और जो घुटने है, उनका कम यूज होता है, क्यो यूज करता है, लेकिन जो ये डांस है, इसमें लालित्यपुन गति का काफी बल होता है, इस डांस में नागा बंदा, जो मुद्रा है, जो एट की आकरती बनती है, वो काफी फेमस है इस डांस की, इस डांस में जो सेंट्रल आइडिया है, वो है राशलीला, तो राशलीला इंदुसेंस की जो राधा कृष्न का डान्स का या उनके प्रेम के चर्चे उस टाइक में बात करता है। इसमें जो वाध्यायन यंद्र है उनका यूज होता है ढोल पूंक कड्ताल अदिक्या और इनके म्यूजिक के द्वारा इस डान्स को किया जाता है। जो ये डान्स है इस पर जैदेव और चंडी दास की जो रचनाएं हैं उनका यूज किया जाता है, इसके जो प्रशित समर्थक हैं, वो हैं जावेरी बहन है, जिनमें है नयना, सवर्ना, रंजना और दर्शना, और इनमें है एक और गुरु विपिन सिंह, जिन्हों ने इसको काफी फेमस कराने में अपना योगदान दिया है, तो इस परकार ये मरी पूरी डान्स था, अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आते हैं, तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, अगर आपको कोई भी प्राबलम हो या कुछ भी पूछना हो तो प्लीज कमेंट करके पूश सकते हैं, और कैसे मैं इसको इंप्रोफ करो, या आप क्या जाते हैं नेक्स वीडियो तो उस पर भी आप कमेंट कर सकते हैं, अगर थेंक्स वारे शबार आपको